हेलो एंड गूट मॉर्निंग स्टूड़न हाव आर यू ओल आई होब कि आप सब फाइन हो इस्टांडर फोर सब्जेक हिंदी वेलकम तू जैमचंटा नैसनल स्कूल स्टूड़न तो रेडी हो स्टड़ी के लिए तो पहले तो ओपन यूर टेक्सबूक टेक्सबूक में गीनती लिखी थी एक्स्प्लाइन करवाई थी मैंने आपको तो आई होब कि आपने अपकी टेक्सबूक में फिल किया होगा और मैंने जो आपको सी डबली में होंवर दिया था कि अभ्यास चार आपको गीनती लिखनी थी और उसके बाद आपको पीछे स्वाध्यय में कु कोश्चन टू और कोश्चन त्री तीनों लिखना था तो आई होग स्टूडन के आपने लिख लिया होगा ओके तो हम आगे बढ़ते हैं तो ओपन यूर वर्क बुक स्टूडन अपनी वर्क बुक अपन करो हमने वर्क बुक अपन कर ली है तो अब आपको वर्क बुक में पेस नंबर थाटी टू श्टूडन पेस नंबर थाटी टू ओपन कीजिए उसमें कुश्चन नंबर वन क्या करना है कि अंकों का अनुलेखन कीजिए तो मैं आपको एक एक एक्जामपर दिखा देती हूँ क आपको कैसे लिखना है ओके तो आपको स्टूडन पेरे ते इसको उपर डार करना है ऐसे हो जाने के बाद फिर आपको एसे आपको लिखना है तो यह आपका एक्जामपर होगा ठीके तो आपको यह खूद से नो तक खूद से लिखना है घर पे तो यहाँ पर ह्ट्व करिये श्टूडन उसके बाद कुश्यान टू पढ़िए समझे और लिखे तो यहाँ वे भी हमने टेक्सबुक में किया था है कि एक तो एक एसे ही आपको लिखना है तो यह भी आपको हमवर्क में हुआ फिर उसके बाद सामने पेश नंबर 33 तो पेश नंबर 33 पर स्टूडन कोशन नंबर 3 कि एक से 10 तथा 11 से 20 तक के अंग क्रम में बोलकर जूड़ते जाए और देखिए कि कैसा मज़ेदा चित्र बनता है तो चलो हम भी चित्रा बनाते हैं कि पेड़ ने उठानी है हां हमें चलो हम एक से पहले स्टार्ट करते हैं तो यह एक है ओके ये एक से हम स्टार्ट करेंगे, यहां तक दाना है, एक से सिधा दो, दो से सिधा तीन, ओके, तीन से सिधा चार, फिर पांच पर आए, फिर छे, साथ, आठ, फिर नो और दस, हमने पैंड नहीं उठाई हो, एसे ही हमने बनाया, तो क्या बना स्टार्ट, अब ग्यारा से स्टार्ट कर देए, ग्यारा है, तो ग्यारा से हम सिधा बारह पर जाएगे, फिर बारह से, तेरह पर, उसके बाद, चवदह, पंद्रह, फिर सोलह, सत्रह, अठारह, उनिसोर, बीस, यह हमारा क्या हुआ, स्टार बना, उसके बाद कुश्य नमबर फोर, हिंदी आपको को क्रम में से बोलते जाए और जूडते जाए और देखी किसका चित्रा बनता है, तो शुटन्ट आपको आइडिया आ गया हुआ कि किसका चित्रा ठीक है, एक, दो, तीन, चार, पांच, ओके, फिर यहाँ पर हमें डार्क करना है, हाँ, छे, फिर, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उनिस, और जिद्दा, बीस, तो यह क्या हुआ हो, चुहा, टर्योर पेज, कुशन नबर फोर, के भई, अंकों के पास उन्हें सही सब्दा लिखे, तो यह देखो, आपके अंक दिये गए, यहाँ पर सब्दा में, तो आपको यह से मैच करके सामने सही अंसा लिखना है, तो लिखे शुड़ा, दो, तीन, चार, पांच, श, स सत्रह, अठारह, उन्निस, उपर लाइन की जनिया, फिर कुशन नबर सेक्स, टिक तस्तानों में यह क्रम्प के आने वाले संख्याव, आंकों में लिखे, तो जैसे हमें टेक्सबुक में लिखती कि भी, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारह, वेसे सब्दा में हमें लिखना है, तो लिखे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छो, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्निस, बेस, ओके, हम सब सामने वाले पेच पे आएंगे, पेच नमबर सर्टिफाइब, पेच नमबर सर्टिफाइब पर एक बतक बनाया हुआ है, कि नो, एक से बिस अंग तक क्रमिक रूम से बोलकर मिलाएए, और चित्रह में रंग भर ये, तो ये आपको खुद से बनाना है, और आपको रंग भी भरना है, ये हुआ आपका होमवर्ग, उके, उसके बाद कोश पेच नमबर से बनाया है, और सब्दमे में लिखा है, उसके बाद ये पैरोट है, तो हम गिनते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, तो यहाँ पे हमने लिखा, आठ, ओके, अब ये केले कितने हैं, वो गिनने हैं हमें, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, ये केले भी हुए, आठ, कितने केले हैं, आठ, हब नीचे हम किताबे गिनेंगे, यपी, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, तोदा, पंदरा, सोलह, सत्रह, कितने किताबे हुई, सत्रह, तो आपको लिखना है, सत्रह, उके, उसके उपर पतंग इतने हैं, पांच, तो हम लिखेंगे, पांच, फिर ये भमेड़े कितने हैं, साथ, तो हम लिखेंगे यहां पे, साथ, ओके, टर्न योर पेज, पीछे अब आपको खुद से हमवर्ग में करना है, ओके, गीनिये, अंक में और सब्दा में दोनों भी लिख लिखना है, उसके बाद question number 10, कि CD में क्रमी गुरूप से आने वाले अंक धता सब्दा लिखे, तो आपको एक, दो, तीन, चार, पांच, ओके, छे, साथ, आंट, नो, तस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंदरह, फिर उसके बाद सामने वाले पेज पर देख लीजिए, 16, 17, 18, 19, 20, तो यहां हुआ हमारा chapter finish, ओके, तो आपको अब क्या करना है, कि जिसमें यहां में मर्भूप में जितना में हमवर्द दिया है, उतना हमवर्द कंप्लीट करना है, ओके, अब आप पहले तो टेक्सबूप को अपन कीजिए, टेक्सबूप में chapter number 4, chapter number 4, chapter number 4 में student books पर आज की date अपने mention करनी है, तो आज की date हुई 7, ओके, आज की date हुई 7, तो chapter number 4 अपने बारे में, तो मैं आपको टेक्सबूप में explain कर रहे हूँ, कि आपको अपने बारे में क्या करना है, तो पहले तो आपको यहां पर आपका photo chip करना है, फिर आपको लीख किसका नाम होगा? तो कौन से गाउं में रहते हूँ, एहम दाबार, कोई आपको जो दूसरा गाउं का नाम लिखना हो, लिख सकते हो, फिर मेरे पिता का नाम, आपके पिता का नाम जो भे हो, यहाँ पे लिखना है, मेरी मा का नाम, आपकी मम्मे का नाम लिखना है, मेरे भाई का नाम, जो आप बुआ का भाई है तो आपके भाई का नाम लिखो और नीचे मेरी बहन का नाम तो आपके बहन है उसका नाम लिखना है आपको फिर मेरे चाचा का नाम तो आपके चाचा का जो भी नाम है वो यहां पे लिखना है फिर मेरी बुआ का नाम जो भी आपकी बुआ है ना गुजरा करके सुनाना है फीर Q5 नंबर तैन के आपके वर्यवर में कौन-कौन है नानी है है विसे कि आपके फैमिरी में कोई नहीं है तो नहीं करना है ठीक है वैसे फिर मेरे दोस्त या मेरी सहली का नाम को आपके के फ्रेंड्स का नाम लिखेंगे यहां पर फिर मुझे खाली जगा खेलना पसंद है तो मुझे गैंद खेलना पसंद है मुझे फूल रेकेट केलना पसंद है मुझे गैरम खेलना आपको जो भी पसंद है यहांपे लिखना मेरे मेरे अध्यआपव और अध्यज़का का नाम भालूने वह易्ष आप रहा पहले नाम जानते हैं ठीक है यहाँपे लिखना हैं फिर मुझे खाली जगर ज्यादा पसंद है जैसे कि खेलना गाना रंग भरना चीकर और फिर यहां पर किलाड़ी जैसे कर संचिन आपको नाम लिखने है उके तो खेल खिलाड़ी पढ़ना, खाना, गाना, देखना, मिलना, रंग, घरना, क्रिकेट पसंदे, फिर कहाणी, मिठाई, कवीधा, सेरियल, दोस्ते, हरारंग, जो भी आपको पसंदे, ठीक है, खिलाड़ी में आपको क्या पसंदे तो सचिंटे लुगर पसंदे, पढ़ना में कहा पसंद को कवीता देखने में क्या पसंद को शेर्यल मिलना किसको पसंद ndra रंग कुछ सा पसंद है हरा ठीकि आपको जो भी आपके मन में आए वो आपको भरना है मतलब कि आपको जो पसंद है फिर टानियोर पेज तो मुझे ना पसंद है तो जैसे के जूठ बोलना अनियमिक छात्रों मतलब के अन्रेगुलर शुडेंट होते हैं वो स्कूल हरुद न जैसे के कोई को ना ही पसंद हो जैसा आपको ना पसंद है वो लिखना है ठीके फिर आपको सब्दार अब आपको क्या करना है स्टूडन के आपको आपकी सी डवलू की नोड़ बुक में आज की डेट मेंसन करनी है आज का डे मेंसन करना है ओके फिर आपको चैप्टर का न चेप्टर चार अपने बारे में लिकर आपको सब्दार्थ लिखना है सब्दार्थ में कक्षा तो जैसे के धोरन परिवार तो कुटुम आपको दोनों लिखना है गुजराती भी लिखना है इंगलिस भी लिखना है और हिंदी भी लिखना है जैसे के स्टांडर कक्षा तो ध चाचा पीता मैं आपको आपकी नोर्थुक्स में दिखा देते हूं कैसे लिखना है आपको जिसे के आपको लिखना है स्टांडर ठीक है तो यह क्या हुआ कक्षा और गुजराती में क्या कहेंगे हम इसे दोरन फिर यू एन सी एल ए अंकल क्या कहेंगे हम इसे हिंदी में अंकल और यह हुआ गुजराती में काथा ओके आपको ऐसे सब्दार्थ लेखने हैं यह आपका एक्जाम्फल था शूड़न ठीक है आपको खुछ से आपके नोट्बुक में लिखना है अब आपको सब्दार्थ लिखने हैं सब्दार्थ के बाद आपको सामने स्वाध्य देखिए स्वाध्य लिखना है तो स्वाध्य में आपको कोश्यन वन सही जोड़ी मिला यह तो पीता तो माता भाई तो भावी चाचा चाची मामा मामी दादा दादी उके उसके बाद कोश उसके बाद आपको क्या करना है औरुना चोथी कक्सा में पढ़ती है क्योंकि वो लड़की है तो पढ़ती आएगा लड़का खेल रहा है मैं माता-पिता का अधर करता हूँ उसके बाद आपको श्टुडांट कोश्टक में से उच्छी सब्दा चुलकर खाली जगह अब यह तो क्या हुआ कि मैं लड़की हूँ मेरे पीता किशान है मेरी माता घर काम करती है मुझे खेलना पसंद अच्छा लगता है अब उसके बाद आपको कोश्टक में अपनी सकी आपने दोस्त का परिचे लिखे कैसे लिखेंगे मैंने यहां पर लिखा है जैसे के मेरे दोस्त का नाम खाली जगह है आपके दोस्त का जोबी नामे वह जोथीक अक्सा में पढ़ता है उसे क्रिकेट खेलना पसंद है वह हमें से स्कूल आता है वह अच्छा चित्र बनाता है वह कविता भी का सकता है वह शिक्षक बनना चाहता है मैंने यहां पर अंडरलाइन नहीं कि है आपको अंडरलाइन कंपलसरी करनी है और आपको आपकी इसाब से आपको खुद को जो भी लिखना पसंद है वह आप अपने नौटबुक में लिख सकते हो ठीक है अपने फ्रे ठीक है तो तब तक आपको चैप्टर नंबर 3 आपको वर्क बुक में कंपलिट करना है उसके बाद आपको CW में चैप्टर नंबर 4 सब्दार्थ और स्वाध्ये दोनों कंपलिट करना है तो नेक्स्ट वीडियो में हम पीछे वाला पुन्रावतन 3 देखेंगे ओके तो तैंक यू, टेक केर